Welcome to Shreeji food मैं हूं मनीषा ठक्कर। आज हम बनाएंगे मैंगो मस्तानी। ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है और घर में छोटे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मैंगो मस्तानी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सर जार ले लेंगे और उसमें हम एक बड़ा बाउल कटे हुए आम के टुकड़े डालेंगे। यहाँ पर मैंने अल्फांजो आम इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो इसके बदले केसर आम या आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ जो भी अच्छा आम मिलता है वो ले सकते हैं। इसमें स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। आपने जो आम इस्तेमाल किया है वो कैसा मीठा है उस हिसाब से आप चीनी डालें। 100 से 150 एमएल जितना ठंडा दूध डालेंगे। इसी के साथ दो स्कूप जितना हम वनीला आइसक्रीम डालेंगे। वनीला आइसक्रीम घर पर कैसे बनाना है उसकी रेसिपी पहले ही मैंने आपके साथ शेयर की है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दिया है। अब इन सारी चीजों को हम ब्लेंड कर लेंगे। इसे बनाने के लिए हमेशा मिक्सी का ही इस्तेमाल करें, हैंड ब्लेंडर से इतना अच्छा इसका रिजल्ट नहीं मिलता है। तो अराउंड मैंने इसे दो मिनट तक ब्लेंड कर लिया है और इसके ऊपर एक स्कूप हम मैंगो आइसक्रीम डालेंगे। इसकी भी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है। इसका गार्निशिंग करने के लिए सबसे पहले इसके ऊपर मिक्स कलर की टूटी फ्रूटी डालेंगे, फिर कटे हुए बादाम, कटे हुए पिस्ता डालेंगे और एक चेरी रखेंगे। तो ये हमारा एकदम यम्मी मैंगो मस्तानी बनकर तैयार है। आप भी इसे बनाकर जरूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।